नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप कुमार आप सबका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं used car loan के बारे में और जानेंगे कि आप इस लोन को कैसे ले सकते हैं, इसके लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है और आपको सेकंड गाड़ी के ऊपर कितना लोन मिल सकता है। ये सारी जानकारी आज हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। तो अगर आप भी कोई सेकंड गाड़ी के ऊपर फाइनेंस करवाना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, कहीं भी स्किप ना करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि आप जो गाड़ी ले रहे हैं वो सात आठ साल से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सात आठ साल पुरानी गाड़ी के ऊपर कोई भी बैंक आपको लोन नहीं देगा। दोस्तों, दूसरी बात ये आती है कि आप ये गाड़ी किससे परचेज़ कर रहे हैं, क्या आप अपने फ्रेंड सर्कल से परचेज़ कर रहे हैं या फिर आप किसी इंडिविजुअल पर्सन से परचेज़ कर रहे हैं या फिर आप किसी डीलर से ये गाड़ी लेना चाह रहे हैं। क्योंकि अगर आप किसी फ्रेंड सर्कल से या किसी इंडिविजुअल पर्सन से गाड़ी परचेज़ कर रहे हैं तो आपको पर्सनली बैंक में जाकर लोन के लिए अप्लाई करना पड़ता है। लेकिन अगर आप डीलर से परचेज़ कर रहे हैं तो डीलर के पास काफ़ी फाइनेंस के ऑप्शन होते हैं, उनके बैंकों के साथ टाई अप होते हैं, तो वो आपको आप अपने आप से ही ऑफ़र करते हैं कि आप उनसे, आ, उनके थ्रू लोन करवा सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगा, अगर, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको काफ़ी हाई interest rate देना पड़ सकता है, क्योंकि आपको नहीं पता कि उनको कितना कमीशन बीच में मिलेगा और उसी हिसाब से आपको interest rate लगाया जाएगा। तो मैं आपको एडवाइस दूंगा कि आप इस केस में भी आप अपने ही हैंड पे ये लोन करवाएं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि अगर आप अपने हैंड पे लोन करवाने जाते हैं तो आप अपने बिहाफ पे सभी बैंक का जो है interest rate वो अपना <clears throat> चेक कर सकते हैं। दोस्तों, आप बात करते हैं कि आपको इस लोन के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो दोस्तों, अगर आप सरकारी जॉब में हैं या आप किसी प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रहे हैं तो आपको तीन मंथ की सैलरी स्लिप देनी होती है और साथ में सोलह नंबर फॉर्म लगाया जाता है और इसमें आपको सिक्स मंथ की बैंक स्टेटमेंट देनी होती है और केवाईसी में आपको पैन कार्ड और आधार कार्ड देना होता है और एड्रेस प्रूफ में आप अगर आपका खुद का घर है तो आप बिजली का बिल अटैच कर सकते हैं, अगर आप रेंट पे रह रहे हैं तो आप रेंट एग्रीमेंट साथ में अटैच कर सकते हैं। और इसके साथ आपको जो आप गाड़ी परचेज कर रहे हैं उसकी आरसी की फ़ोटोकॉपी और इंश्योरेंस की फ़ोटोकॉपी साथ में अटैच करके देनी होती है। जब आपकी ये पूरी फाइल बन जाती है तब आप बैंक में जाकर इसको बैंक में सबमिट कर सकते हैं और इसके बाद जो बैंक का प्रोसेस है वो शुरू हो जाता है। उसके बाद जो बैंक का वैल्यूएटर है वो आपकी गाड़ी का सर्वे करने जाता है कि गाड़ी आपकी किस हालात में है और गाड़ी आपकी बिल्कुल ठीक ठाक हालात में है, उसमें कोई भी मेजर प्रॉब्लम नहीं है। तो इस केस में आपकी जो इंश्योरेंस पे जो रेट आ रहा होता है उसी हिसाब से वैल्यूएटर उसका रेट मेंशन कर देगा। लेकिन अगर आपकी गाड़ी में काफ़ी दिक्कतें हैं और वो एक्सीडेंटल गाड़ी है या उसमें काफ़ी स्क्रैचेस हैं तो वो वैल्यूएटर अपने हिसाब से उस गाड़ी का रेट मेंशन करेगा और उसी उसी हिसाब से आपको लोन प्रोवाइड किया जाएगा। और जब ये आपका पूरा प्रोसेस हो जाता है, उसके बाद आपके हाउस की और आपके ऑफिस की वेरिफिकेशन होती है। अगर वो वेरिफिकेशन आपकी पॉजिटिव चली जाती है तो आपके उस सेम डे या अगले दिन आपका जो लोन है वो सैंक्शन हो जाता है और आपकी जो लोन अमाउंट है वो आपके जो कार का जो ओनर है उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है और गाड़ी आपकी हो जाती है। उसके बाद आपको उस गाड़ी की जो आरसी आपके अपने नाम पर ट्रांसफ़र करानी होती है और ट्रांसफ़र कराने के बाद उसकी जो फोटोकॉपी या बैंक को सबमिट करनी होती है। दोस्तों, ये था पूरा process used car loan के बारे में। आशा करता हूँ कि आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी, लेकिन अगर आपके कोई सवाल हो या आप कोई और जानकारी लेना चाहते हो तो हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और इस जानकारी को ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में, ताकि ये जानकारी और लोगों तक भी पहुंच सके। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।